कारकरता ही पेड़ पे चड़े कारकरताओं ने ही उसे बचाया और कारकरताओं ने बचाके जब नीचे वो व्यक्ति लाया गया उसके बाद उसको अस्पताल ले जाने के लिए हम लोगों ने तुरंत मंच से खड़े होकर ये कहा कि कोई भी पुलिस के साथ अबद्रता नहीं करेगा कोई भी कहा सुनी नहीं करेगा इसका जीवन बचाना महत्तुपूर्ण है ये आपके कैमरे में कैद होगा दिखा दीजिएगा आपका जीवन बचाना महत्तुपूर्ण है रास्ता दीजिए इसको अस्पताल जाने दीजिए अपने कारकरताओं को हम लोग रोकते रहे कहा ये जा रहा है कि रैली क्यों नहीं रोक दी गई आप इस मॉब मेंटेल्टी को समझते हैं हम अपील वहां से खड़े होके करते रहे कि कारकरता कोई बतसलू की पुलिस से ना करें जगला ना करें आक्रोस में आके गु इस कोशिस के आपको याद होगा पुलिस वाले प्रोफेशनल्स होते हैं वह ऐसी घटनाओं से नपटने के लिए उनकी ट्रेनिंग होती है एक भी पुलिस वाला जबकि दिल्ली के मुखमंती डिप्टी सीम वहां मौजूद थे उनकी सिक्योरिटी के लिए अलग से सिक्यो इसकी ये दुर्भागी की बास है कि हमनते तक उसको नहीं बचा पाए मैं आज आपके सामने अपील करना चाहता हूँ कि दिल्ली के जो इस इलाखे के जो पुलिस के इंचार्ज है उनके खिलाफ फोरण कड़ी से कड़ी कारवाई होनी चाहिए ये अर्विन जी की गलती है कि अर्विन जी फोरण मंच से नहीं उतरे ये अर्विन जी की गलती है फोरण वो पेड़ पे नहीं चड़े ये अर्विन जी की गलती है कि वो शाखाओं पे नहीं गए दिल्ली के मुखमंत्री की ये काम करना चाहिए खा मैं अगली बार अगा ऐसा होगा तो मैं दिल्ली क उस पे जाके शाखाओं पे जाएं उस आदमी को आत्मत्या करने से रोके